Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। चलो फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ छोटे छोटे स्टोरीज, paragraph ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ जिनसे हम बहुत सारे new words सीखते हैं, अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव करते हैं। साथ ही जो भी grammar दी जाती है मैं कोशिश करती हूँ कि ईजी वे में आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। सो यस, आज हमारा टॉपिक होने वाला है My daily life के ऊपर, और इसमें जितनी भी हम सेंटेंस सीखेंगे आपको मिक्स मिलेंगे। इससे पहले एक वीडियो मैं आपके साथ में शेयर कर चुकी थी My dailyroutine, जो कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया था। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है My daily life. So start करते हैं रीडिंग और देखते हैं क्या है इसके अंदर। Early to bed early to rise makes a man healthy, wealthy and wise is taught to us from childhood. Early to bed, early to bed means होता है जल्दी सोना। अर्ली मीन्स, अ, जल्दी, टू बेड मीन्स सोना, ठीक है। बेड मीन्स बिस्तर भी होता है। अर्ली टू राइज जल्दी उठना, मेक्स बनाता है या करता है, अ मैन एक व्यक्ति को, healthy, wealthy and wise. Healthy means स्वस्थ, वेल्दी मीन्स धनवान, एंड वाइज, वाइज मीन्स बुद्धिमान। तो सिंपली इसको कैसे हम रीड करेंगे, जल्दी सोना जल्दी उठना एक व्यक्ति को या फिर एक मनुष्य को स्वस्थ, धनवान और बुद्धिमान बनाता है। इज टॉट, ये सिखाया जाता है। ये क्या है हमारा एक्टिव पैसिव वॉइस है, ठीक है। जब भी हम एज आर एम के साथ में थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं तो एक्टिव पैसिव वॉइस हो जाता है हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का। टू अस हमें, फ्रॉम चाइल्डहुड बचपन से। जल्दी सोना जल्दी उठना एक व्यक्ति को स्वस्थ, धनवान, बुद्धिमान बनाता है, ये हमें बचपन से सिखाया जाता है। Following the principle, following the principle, following मतलब होता है पालन करते हुए, द प्रिंसिपल, प्रिंसिपल मीन्स सिद्धांत का, प्रिंसिपल का मतलब प्रधानाचार्य भी होता है और सिद्धांत भी होता है। सिद्धांत का पालन करते हुए I begin my day early, I begin मैं शुरू करता या करती हूँ, माई डे मेरा दिन, अर्ली मीन्स जल्दी, मैं अपना दिन जल्दी शुरू करता हूँ या करती हूँ, अराउंड फाइव ए एम लगभग सुबह पाँच बजे। I spend the first hour of my day exercising with my brother. I spend मैं बिताता हूँ, the first hour of my day मेरे दिन का पहला घंटा मैं बिताता हूँ, एक्सरसाइजिंग यानी कि व्यायाम करते हुए, विद माई ब्रदर मेरे भाई के साथ में। अब ये हमारा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस नहीं है, बट यहाँ पर आईएनजी का यूज किया है क्योंकि वो कॉन्टिन्यूस एक्शन बता रहा है कि ये चीज़ वो हमेशा करता है, ठीक है। I love sunrise, मुझे सूर्योदय पसंद है। सनराइजेस यानी कि मुझे सूरज का निकलना या सूरज का उदय होना पसंद है। अराउंड सिक्स ए एम लगभग छः बजे या सुबह के छः बजे भी आप इसको बोल सकते हो, सिक्स ए एम का मतलब वही होता है। I take a pleasant walk in the park with my pet dog Candy, enjoying the beautiful heart warming morning light.
I take a pleasant walk, I take मैं लेता हूँ अ प्लेजेंट वॉक यानी कि एक सुहावनी या फिर एक सुखद वॉक यानी कि चहलकदमी लेता हूँ इन द पार्क, पार्क में, या आप बोल सकते हो कि गार्डन के अंदर, यहाँ पे आप गार्डन वर्ड भी यूज़ कर सकते हो। विद माई पेट डॉग, मेरे पालतू कुत्ते के साथ में, डॉग मीन्स कुत्ता होता है, इसीलिए इस वर्ड को गंदा नहीं समझिएगा आप। कैंडी जो कि उसका नाम है, कैंडी के साथ। एंजॉइंग द ब्यूटीफुल, एंजॉइंग यानी कि आनंद लेते हुए या आनंद करते हुए, द ब्यूटीफुल खूबसूरत, हार्ट वार्मिंग यानी कि दिल को छू लेने वाली सुबह की रोशनी से, मॉर्निंग लाइट मीन्स सुबह की रोशनी के साथ। After the walk, after means बाद में, द वॉक यानी कि वॉक के बाद में या पैदल चलने के बाद में। आई फ्रेशन अप, मैं तरोताज़ा होता हूँ। फ्रेशन अप क्या है हमारा, इसको हम एज अ फ्रेजल वर्ब भी यूज़ करते हैं। फ्रेशन अप मतलब तरोताज़ा हो जाना या अपने आप को ठीक ठाक कर लेना, नहा धो लेना, फ्रेश हो जाना। And study for an hour, study यानी कि पढ़ाई करता हूँ, फॉर एन आवर एक घंटे के लिए। एन आवर को हमने क्यों यूज़ करा ये चीज़ आपको पता ही होगी। आर्टिकल्स के अंदर हम जब भी हमारा कोई भी ऐसा साउंड होता है जो कि हमारा वॉवल के साथ में आता है, वहाँ पर हम एन का यूज़ करते हैं। I start with the daily newspaper, मैं शुरुआत करता हूँ दैनिक अखबार के साथ। Followed by my curriculum subjects, फिर मैं फॉलो करता हूँ उसके बाद में, मतलब मेरा जो भी सब्जेक्ट का पाठ्यक्रम है उसको मैं पढ़ता हूँ। At precisely eight A M, ठीक ठीक सुबह आठ बजे, we all gather at the, at precisely यानी कि बिल्कुल ठीक या करेक्ट भी आप यहाँ पे बोल सकते हो, करेक्ट सुबह के आठ बजे, वी ऑल हम सभी, gather at the, gather means होता है इकट्ठे होना, एकत्रित होना, ठीक है। वी ऑल गैदर हम सब इकट्ठे होते हैं टू द डाइनिंग टेबल, हम सब डाइनिंग टेबल पर या फिर भोजन की जो टेबल होती है वहाँ पर इकट्ठे होते हैं। To have our breakfast, to have means करने के लिए, आवर ब्रेकफास्ट हमारा जो नाश्ता होता है या सुबह का जो नाश्ता होता है उसे करने के लिए। By eight forty five, by eight forty five everyone depart for their respective work. पौने नौ बजे या फिर एट फोर्टी फाइव पर एवरीवन हर कोई डिपार्ट्स यानी कि रवाना होता है। डिपार्ट का मतलब क्या होता है, रवाना होना या चले जाना, हम बोलते हैं डिपार्चर टाइम इस तरीके से, ठीक है। डिपार्ट यानी कि वो रवाना होता है, फॉर देयर, फॉर देयर मतलब उनके रेस्पेक्टिव वर्क, उनके अपने अपने कार्य के लिए हर कोई रवाना होता है। I will reach school in fifteen minutes by bicycle. I will reach, ये हमारा यहाँ पे देखिए फ्यूचर का सेंटेंस आ गया। आपने अभी तक देख लिया कि कितनी वेराइटीज इसमें आ चुकी हैं। आई विल रीच, मैं पहुंचूँगा स्कूल अपने विद्यालय इन फिफ्टीन मिनट्स, पंद्रह मिनट में, बाय बाइसिकल, मैं अपनी साइकिल से या बाइसिकल से विद्यालय में पंद्रह मिनट में पहुंचूँगा। Classes begin and at nine thirty and continue till twelve thirty P M. Classes जो हैं वो शुरू होती हैं नाइन थर्टी पर एंड कंटिन्यू और चलती रहती हैं टिल ट्वेल्व थर्टी पी एम तक, यानी कि बारह साढ़े बारह बजे तक वो चलती रहती हैं। Lunch breaks are always fun. Lunch breaks, जब भी लंच के ब्रेक होते हैं या फिर अवकाश जो होता है लंच का, आर ऑलवेज फन, वो हमेशा ही सुखद होते हैं या फिर आनंददायक होते हैं। फन मतलब आनंददायक होना या फिर मज़े वाले होते हैं। ऑलवेज मीन्स हमेशा। I share my lunch with all my friends, मैं बांटता हूँ, शेयर मीन्स होता है बांटना, मैं बांटता हूँ अपने भोजन को हमारे दोस्तों के साथ। I along with, I along with my friends, मैं और मेरे दोस्तों के साथ walk to the dining hall. Walk यानी कि हम चलकर जाते हैं to the dining hall. Dining hall hall मैंने आपको बताया ना कि जो भी भोजन का कक्ष होता है, हॉल मीन्स होता है कक्ष और डाइनिंग हॉल यानी कि भोजन का जो कक्ष होता है वहां तक मैं और मेरे दोस्त चल कर जाते हैं। ऑन द, ऑन मीन्स पर और दी मीन्स सिंपली आपको पता है आर्टिकल के ऑन द वे यानी कि रास्ते में या रास्ते पर, ऐसे भी आप बोल सकते हैं और रास्ते में भी आप बोल सकते हैं। I make sure, make sure to go through the school's bulletin board. I make sure मैं सुनिश्चित करता हूँ या हम सुनिश्चित करते हैं भी बोल सकते हैं क्योंकि फ्रेंड्स के साथ में जा रहा है, बट यहाँ पे क्योंकि हमारे सेंटेंस में आई को मेंशन किया है इसीलिए हम आई बोलेंगे। I make sure मैं सुनिश्चित करता हूँ टू गो थ्रू गुजरने का द स्कूल बुलेटिन बोर्ड, जो स्कूल का बुलेटिन बोर्ड होता है ना, यहाँ पे जहाँ पर भी कुछ भी न्यूज़ वगैरह खबर वगैरह लिखी होती है वहाँ से गुजरने का सुनिश्चित करता हूँ। We decide, we discuss sports, television serials and games while having our lunch. We discuss हम चर्चा करते हैं, डिस्कस मतलब होता है चर्चा करना, स्पोर्ट्स हम खेल के बारे में बात करते हैं, टेलीविजन सीरियल्स के बारे में बात करते हैं एंड गेम्स और खेलों के बारे में बात करते हैं। While having our lunch, while means क्या होता है, वाइल मीन्स होता है जबकि। काफ़ी सारी वीडियोस मैंने आपकी ये चीज़ बताई हुई है कि वाइल मीन्स कब जबकि होता है, बट वाइल को हम एक और वर्ड के लिए यूज़ करते हैं जिस समय, ठीक है, उसके लिए भी हम वाइल को यूज़ करते हैं। तो जिस समय we are having our lunch, जिस समय हम अपना भोजन कर रहे हैं उस समय हम अपने, अ, खेल की, टेलीविज़न सीरियल्स की और गेम्स की चर्चा करते हैं। Lunch breaks are when I meet my seniors. Lunch breaks are, lunch breaks जो होते हैं तब जब आई मेट माई सीनियर्स, मैं वहाँ पर अपने दोस्तों के साथ में जो सीनियर्स होते हैं उनसे मिलता हूँ। डिस्कस माई डाउट्स, मेरे जो भी डाउट्स होते हैं यानी कि मेरे जो भी संदेह होते हैं या जिन भी चीज़ों पर मुझे डाउट हो रहा है, जो चीज़ें मुझे समझ में नहीं आती हैं उन पर चर्चा करता हूँ। एंड और ask for their suggestions, ask for their suggestions, उनकी जो भी सुझाव होते हैं उनको मांगता हूँ। आस्क फॉर मीन्स होता है मांगना, आस्क मीन्स होता है सिंपली पूछना, बट जब हम आस्क के साथ में ना और भी हमारी प्रीपोजिशन को ऐड करते हैं तो वो फ्रेजल वर्ब बन जाता है और उसका मीनिंग चेंज हो जाता है। आपके साथ में बहुत सारी फ्रेजल वर्ब भी मैं बीच बीच में शेयर करती रहती हूँ। Classes go on till three thirty, classes जो है वो तीन ता-, अ, साढ़े तीन बजे तक चलती हैं। The last hour of the day is dedicated to PTE. Last का जो घंटा होता है वो पीटीई के लिए समर्पित है। एंड उसके बाद में when I relaxed and have fun, उसके बाद मैं आराम करता हूँ और मज़ा करता हूँ। हैव फन मीन्स आनंद लेना या मज़ा करना। We indulge our self in fun games like running, tennis, foot, basketball etcetera. जैसे कि वी इंडल्ज, हम लिप्त करते हैं या हम अपने आप को उसमें लगा देते हैं। इंडल्ज मतलब करना होता है अपने आप को किसी चीज़ के अंदर व्यस्त कर लेना या उसमें अपने आप को लगा देना, ठीक है। आवर सेल्फ मतलब अपने आप को, इन फन गेम्स खुशी वाले आनंद वाले गेम्स के अंदर, जैसे कि लाइक जैसे कि रनिंग दौड़ते रहना, टेनिस खेलना या बास्केटबॉल खेलना। बाय फोर थर्टी साढ़े चार बजे, ऑन द वे होम घर आने के रास्ते पर, I like stopping by my favourite chaat shop. I like मैं पसंद करता हूँ, स्टॉपिंग यानी कि रुकते रहना। स्टॉपिंग यहाँ पर भी मैं आपको बता रही हूँ कंटिन्यूस एक्शन आ रहा है। टेंस हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है क्योंकि I like मैं पसंद करता हूँ, स्टॉपिंग यानी कि रुकते रहना, ठीक है, मैं रुकते रहना पसंद करता हूँ। By my favourite chaat shop, मेरी जो पसंदीदा चाट शॉप है मैं वहाँ पर रुकना पसंद करता हूँ, ऐसा हम बोलेंगे। बट रुकते रहने क्यों बोला मैंने, क्योंकि यहाँ पे कंटिन्यूस एक्शन बता रहा है। एंड और enjoying some delicious there, delicious का मतलब क्या होता है, जो भी वहाँ के अच्छे अच्छे व्यंजन होते हैं, जो हमको बोलते हैं कि बहुत अच्छे हैं, उनको आनंद उठाना पसंद करता हूँ। After arriving home at five, after मतलब आ जाने के बाद, अराइविंग मीन्स आने के बाद में, आफ्टर मीन्स बाद में, अराइविंग पहुँचने के बाद में, होम घर पर पाँच बजे पहुँचने के बाद, I relax for an hour, I relax मैं आराम करता हूँ, फॉर एन आवर एक घंटे के लिए मैं आराम करता या करती हूँ। मैंने आपको हमेशा बताया कि ये चीज़ आपको जब तक हमारे टॉपिक के अंदर एग्जैक्टली मेंशन नहीं किया जाए कि ये लड़की के बारे में बात हो रही है लड़के के बारे में, आपको अपने आप से उसका अनुमान नहीं लगाना है। Eat some snacks and watch my favourite TV show, कुछ स्नैक्स खाता हूँ और अपने पसंदीदा टीवी शो को देखता या फिर देखती हूँ। आई होप ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। आप एग्जाम में इसे ईजिली लिख सकते हैं, बहुत ही सिंपल सेंटेंसेस हैं। आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपका स्केड्यूल रहता है उसके अकॉर्डिंग भी आप इसको लिख सकते हैं। और ये टॉपिक कैसा लगा है प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज के जो थ्री वर्ड्स हैं जिनसे आपको सेंटेंस बनाना है, फर्स्ट है टॉट, टॉट मीन्स सिखाना, टीच की ही थर्ड फॉर्म है ये, ये चीज़ याद रखिएगा। हार्ट वार्मिंग यानी कि दिल को छू लेने वाली कोई भी चीज़ या कोई भी बात, दिल को छू लेने वाला या दिल को छू लेने वाली। एंड रिस्पेक्टिव यानी कि अपने अपने, ठीक है, रेस्पेक्टिव मीन्स अपने अपने, आपको अपने अपने का मीनिंग यूज करते हुए सेंटेंस बनाना है। आज के जो थ्री वर्ड्स हैं डिक्टेशन के, फर्स्ट है हमारा प्रिंसिपल, नेक्स्ट है प्रिसाइसली एंड थर्ड है doubt. Principle, precisely and doubt. I hope ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। अगर आप चाहते हो कोई और टॉपिक है जो आपको लगता है एग्जाम्स में आ सकता है और हमें अपनी फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.